2022 देखो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग साल था, आपके साथ कुछ ना कुछ तो इंटरेस्टिंग जरूर हुआ होगा, लेकिन यहाँ पर हम अपनी पर्सनल लाइफ को डिस्कस नहीं करेंगे। यहाँ पर बात करने वाले जो कि हम हमेशा करते हैं स्मार्टफोन के बारे में। 2022 में कई सारे स्मार्टफोन लॉन्च हुए, वैसे साल अभी खत्म नहीं हुआ, तीन महीने बाकी है, तीन महीने में और भी कई सारे स्मार्टफोन लॉन्च हो जाएंगे, वो अलग बात है। लेकिन अब तक जो सफर रहा, अब तक जितने भी स्मार्टफोन लॉन्च हुए उनमें कुछ ऐसे भी स्मार्टफोन थे कि भाई जिनको देखकर लगा कि हाँ एक्चुअल में ये स्मार्टफोन्स है, मतलब कि एग्रेसिव प्राइस में काफी कुछ ऑफर किया उन स्मार्टफोन ने। साथ में कुछ ब्रांड्स ने ऐसे भी स्मार्टफोन लॉन्च किए कि भाई जिनको देखकर लगा कि ये कुछ नया लेकर आए, कुछ इनोवेशन टाइप, जिसको देखने के बाद हम ये बोल पड़े अब सवाल ये आता है कि भाई ये वीडियो किस टॉपिक पे बन रही है, तो आसान भाषा में बोलूं तो 2022 में जो पांच बेस्ट स्मार्टफोन मुझे लगते हैं उनके ऊपर ये वीडियो बन रही है।
भाई। आसान भाषा में बाहर जाइए।
अब बेस्ट और टॉप वर्ड सुनने के बाद काफी सारे लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि भाई सारे flagship फोन होंगे तो वीडियो देखने की क्या जरूरत है, वैसे ही पहले से हमें पता है कि कौन से फोन टॉप पे। अगर आप ऐसा सोच रहे हो तो आप गलत सोच रहे हो। तो देखो हमारी लिस्ट में सारे flagship फोन नहीं होने वाले, वो फोन होने वाले जो कि एक्चुअल में डिजर्व करते हैं इस लिस्ट में आना, जो कि पहले स्मार्टफोन का नाम सुनने के बाद ही आपको पता चल जाएगा। और हमारा सबसे पहला स्मार्टफोन है Redmi Note 11। अब मुझे पता है कि इस फोन का नाम सुनने के बाद कई सारे लोग सोच रहे होंगे कि भाई पंद्रह हजार के नीचे आने वाला एक budget phone top five phone की लिस्ट में कैसे आ सकता है, कैसे आ सकता है, मैं बताता हूं। देखो जब ये फोन लॉन्च नहीं हुआ था उस टाइम पे स्मार्टफोन की प्राइस बढ़ गई थी, जिससे पंद्रह हजार के नीचे ज्यादा ऑप्शंस थे नहीं। लेकिन जब ये फोन लॉन्च हुआ, इस फोन ने पंद्रह हजार के नीचे एक बहुत ही बेस्ट ऑप्शन बना दिया। लोग इसको परचेज करने लगे, यूट्यूबर भी बोल रहे थे कि भाई इस फोन को परचेज करो, पंद्रह हजार के नीचे बहुत सही फोन है। मैंने भी अपने कई सारे वीडियो में बोला था। अब भाई जाहिर सी बात है कि इतने सारे लोग बोल रहे तो फोन में कुछ ना कुछ तो अच्छा जरूर होगा। जैसे कि इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, स्टीरियो स्पीकर वगैरह मिलते हैं, परफॉर्मेंस आपको ठीक ठाक मिल जाती है, कैमराज भी सही मिल जाते हैं, लेकिन क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है। आप मतलब एक ओवरऑल अच्छा पैकेज बनकर आता है। बस यहां पर दिक्कत ये थी कि एक फोर जी हैंडसेट था, साथ में आपको Android 11 out of the box मिलता था, एंड्रॉइड 12 नहीं मिलता था, जिससे एंड्रॉइड 14 को लेकर थोड़ी दिक्कत आ सकती है, क्योंकि दो ही मेजर अपडेट मिलते हैं, मतलब एंड्रॉइड 12 और 13 मिलेगा, 14 नहीं मिलेगा। तो ये एक छोटी सी दिक्कत थी, लेकिन इसके बजाय बाकी सारी चीजें इस फोन में काफी सही थी। पंद्रह हजार के नीचे एक बेस्ट ऑप्शन ये स्मार्टफोन था, और अभी भी हो सकता है अगर किसी को फाइव जी फोर जी से दिक्कत नहीं है तो। दूसरा फोन जो कि बीस हजार के नीचे गेमर्स के लिए एक मसीहा बन के सामने आया, जो कि है Realme 9 SE बीस हजार के नीचे ये स्नैपड्रैगन के 778G प्रोसेसर के साथ लॉन्च हुआ, जो कि किसी ने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था, मैंने भी नहीं किया था कि भाई इस प्रोसेसर के साथ ही बीस हजार के नीचे आएगा। और परफॉर्मेंस तो थी, लेकिन साथ में 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी इस फोन ने ऑफर किया, जो कि बीस हजार के नीचे बहुत ही कम देखने को मिलता है। मुझे लगता है कि ये पहला ही फोन होगा जो 144 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आया था बीस हजार के नीचे। लेकिन भाई रियलमी ने गेमर्स के लिए काफी सही कदम उठाया कि बीस हजार के नीचे एक ऐसा स्मार्टफोन लॉन्च कर दिया।
पुरुष नहीं है।
क्या?
महापुरुष है सर महापुरुष।
लेकिन देखो होता क्या है ना कि जब फोन किसी एक चीज के ऊपर टारगेट करता है ना, जैसे गेमिंग के ऊपर टारगेट किया तो बाकी कुछ चीज़ों में उसमें कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। जैसे कि ये फ़ोन गेमिंग को टारगेट करता है तो इसमें कैमरा आपको डिसेंट ही मिलेगा। जैसे कि इसमें डेप्थ और मैक्रो सेंसर्स मिलते हैं, लेंस मिलते हैं, जो कि बिल्कुल ही यूजलेस है, मतलब एक फ़ोन में होकर भी ना होने के बराबर है। साथ में नाइट फोटोग्राफी अच्छी नहीं है इसकी। और एक और दिक्कत कि स्टीरियो स्पीकर नहीं मिलते। हाँ वो अलग बात है कि आप यहाँ पर हेडफोन्स वगैरह यूज करते हो तो वहां पर कोई ऐसा सोचने की बात नहीं है। तो ये कैमरा वाली चीज को साइड में कर देना, तो बाकी सब
बाकी सब फर्स्ट क्लास है।
अब चलते थोड़ा सा ऊपर की सेगमेंट की तरफ, यानी कि मिड flagship की तरफ। यहां पर जो सबसे बेस्ट फोन मुझे लगता है वो है iQOO 9 SE smartphone, जो कि लॉन्च हुआ था 35,000 के आसपास मिलता था, लेकिन अभी 30,000 के नीचे मिलता है। और ये 30,000 के नीचे एक one of the best option है। देखो iQOO का कैसा रहता है ना, ज्यादातर गेमिंग को टारगेट करते हैं, लेकिन ये फोन डिफरेंट है। ये फोन गेमिंग के साथ साथ बाकी सारी चीजों को भी टारगेट करता है। जैसे कि आपको एमोलेड पैनल मिलता है और स्नैपड्रैगन का ट्रिपल एट प्रोसेसर तो है, जो कि गेमिंग हो या फिर हेवी टास्क हो उसके लिए सही है। लेकिन इसमें आपको डिस्प्ले चिप भी मिलती है जो कि आपके स्मूथ एक्सपीरियंस को और स्मूथ बनाती है। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट हो या फिर गेमिंग कर रहे हो 120 एफपीएस पे, वहां पर एक्सपीरियंस और बेटर हो जाता है, आपको ग्राफिक्स विजुअल्स और बेटर देखने को मिलते हैं। तो ये सारी चीजें भी ना बहुत ज्यादा मैटर करती है। और जैसे कि मैंने बोला कि गेमिंग फोन हो तो बाकी चीजों में कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है, जैसे Realme 9 ऐसी कैमरा में सही नहीं था, लेकिन इस फोन का कैमरा अच्छा है, आपको पसंद आएगा। अब बैटरी बैकअप इसमें आपको थोड़ा सा कम मिलेगा, साढ़े चार हजार एम एच की बैटरी, लेकिन 66 वोल्ट का चार्जर मिलता है। तो यहाँ पर चार्जिंग स्पीड मुझे बहुत ही सही लगी इस फोन की, और ये एक वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन है। और इसका लुक भी काफी सही है, मतलब हाथ में पकड़ोगे तो प्रीमियम फील होता है। फोन की बात हो रही है।
मैं तो कुछ और ही समझ रहा था।
और छोटी मोटी कमियां भी है, जैसे कि हेडफोन जैक नहीं मिलता और फन टच ओएस में कुछ ब्लोटवेयर वगैरह रहते हैं, तो वो चीज भी यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। भाई अब चलते हैं और ऊपर के सेगमेंट की तरफ, यानी कि flagship स्मार्टफोन की तरफ। अब वैसे भी बच्चे दो स्मार्टफोन है और दोनों ही flagship रेंज में आते हैं। सबसे पहला कैमरा को टारगेट करता है। अगर कोई ऐसा बंदा है कि जिसको एक कैमरा सेंट्रिक फोन चाहिए जिसमें कैमरा से रिलेटेड दुनिया भर के फीचर्स भरे पड़े हो, मतलब हाथ में पकड़ो फोन लेकिन लगे ऐसा कि भाई डीएसएलआर पकड़ा है, ये कुछ ज्यादा नहीं हो गया। अब इस फोन में नाइट फोटोग्राफी, वीडियोग्राफी सब कुछ सही से हो जाती है, मतलब नाइट के लिए तो ये फोन काफी सही है। और आप इसमें 8K में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, 60x तक आप डिजिटल जूम कर सकते हो। और परफॉर्मेंस पार्ट में भी ये फोन कम नहीं है, स्नैपड्रैगन का एट जेन वन प्रोसेसर मिलता है चार्जिंग के मामले में। और एक जो सबसे अच्छी बात लगती है इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर, एक टैप करते ही सेट हो जाता है। बाकी फोन्स में कैसा होता है ना कि हम फिंगरप्रिंट जब सेट करने जाते हैं तो बार बार वहां पर फिंगरप्रिंट लगाना पड़ता है, उसके बाद वो सेट हो जाता है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। और साथ में जब अनलॉक करने के लिए जाते हैं तो बाकी फोन्स में एक फिंगरप्रिंट का एनिमेशन दिखाई देता है, लेकिन इसमें एक स्क्वायर दिखाई देता है जिसका एरिया बहुत बड़ा है, जिसमें आप कहीं पर भी टैप करो ये फोन बहुत ही आसानी से अनलॉक हो जाता है। वो चीज भी मुझे काफी सही लगी इस फोन की। अब इस फोन में भी कुछ दिक्कत है, जैसे कि थोड़ा कॉस्टली लगता है और साथ में इनके यूआई में ब्लोटवेयर रहते हैं, वीवो का फोन है और इसका थर्मल परफॉर्मेंस का भी थोड़ा सा इशू है। लेकिन एक ऐसा बंदा है कि जिसको कैमरा सेंट्रिक फोन चाहिए वो डेफिनेटली इसकी तरफ जा सकता है। आ, ये अलग बात है कि इसका बैक साइड उसको पसंद आएगा या फिर नहीं आएगा, क्योंकि इस फोन का कैमरा मॉडल थोड़ा सा अजीब लगता है। अब बढ़ते भाई लिस्ट के लास्ट स्मार्टफोन की तरफ, जो कि मुझे लगता है कि काफी सारे लोगों ने प्रेडिक्ट कर लिया होगा, वो है सैमसंग S22 ultra. सैमसंग ने इस फोन में क्या करा ना, नोट सीरीज से थोड़ा सा उठाया और एस सीरीज से थोड़ा सा उठाया, दोनों को मिला के एक नया कॉम्बिनेशन बना दिया और फिर बन गया सैमसंग S22 ultra.
लेकिन इस फ़ोन को देखकर ये एस सीरीज़ का लगता नहीं, मतलब पूरा फ़ोन नोट सीरीज़ का लगता है, खाली नाम में एस ट्वेंटी टू अल्ट्रा है।
खैर इस फोन का अगर रिव्यू देना हो ना तो मैं बहुत अच्छे से दे सकता हूं। पता है क्यों? क्योंकि इस फोन को मैंने यूज किया है। मतलब ये मेरे पास है नहीं, अगर होता तो रियल में से शूट नहीं कर रहा होता। ये फोन मेरे एक दोस्त के पास था, माय रिच फ्रेंड्स।
बहुत पैसे हैं मेरे पास।
तो जैसे इसको हाथ में पकड़ते हो,
कैसी अपमानजनक बातें कर रहा है लड़का ये, अश्लील है ये लौंडा।
फोन की बात हो रही है, तो सबसे पहली चीज जो आपके ऊपर इंप्रेशन डालती है वो है इसका डिस्प्ले। कलर्स जो पॉपअप करके आते हैं ना, आपके साइड में जो बंदा खड़ा होगा वो भी आपसे पूछेगा या फिर वो एक बार मुड़ के देखेगा कि भाई कौन सा फोन है। और इसका लुक भी काफी सही लगता है, मतलब हटके नजर आता है। मतलब सैमसंग के फोन उठा लो या फिर किसी ब्रांड के बाकी ब्रांड्स के भी फोन उठा लो, उन सारे ब्रांड से ये स्टैंड आउट करता है कि भाई कुछ नई चीज हाथ में पकड़ी है। उसके बाद इसका कैमरा परफॉर्मेंस एक्सीलेंट है, आप 8K में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, 100x तक जूम कर सकते हो। 100x की क्वालिटी आपको पसंद नहीं आएगी, लेकिन फन के लिए काफी सही है, मैंने ट्राई करके देखा है। और इसका एस पेन, एस पेन काफी बढ़िया है। जिस तरह से एस पेन को आप बाहर निकालते हो वो चीज कूल लगती है, उसके जो फीचर्स है वो काफी बढ़िया लगते हैं और मतलब कुछ फ्यूचरिस्टिक चीज आपने हाथ में पकड़ी ऐसा फील होता है। और लास्ट में इसका अल्ट्रासोनिक फिंगरप्रिंट स्कैनर, जो कि पानी लगाओ, तेल लगाओ या फिर धूप पड़ रही हो, हर जगह पे काम करता है। इस फोन में एक जगह पे दिक्कत है, वो है बैकअप। देखो 5000 एमएएच की बैटरी मिलती है, लेकिन इसका डिस्प्ले बहुत बड़ा है, काफी ज्यादा ब्राइट है, बहुत सारे फीचर्स है, साथ में एस पेन है, जिसकी वजह से इसका बैकअप बहुत कम लगता है। और साथ में ये लोग 45 वोल्ट का चार्जर देते, मतलब चार्जिंग का सपोर्ट देते, चार्जर नहीं देते, अलग से खरीदने के लिए बोलते हैं, तो वो थोड़ी सी यहाँ पर दिक्कत लगती है। लेकिन हाँ, ये कुछ पांच स्मार्टफोन मुझे एक्चुअल में लगे कि भाई 2022 के टॉप 5 फोन हो सकते हैं, क्योंकि कुछ स्मार्टफोन ने वैल्यू प्रोवाइड की, कुछ मार्केट में नया लेकर आए। तो मेरे हिसाब से ये पांच बेस्ट स्मार्टफोन है 2022 के। बाकी आप कमेंट में बताओ कि आपके हिसाब से पांच बेस्ट स्मार्टफोन कौन से 2022 के। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। हम मिलेंगे नेक्स्ट वाले वीडियो में।